रमोला के पाँचों लड़के अब जवान हो गए थे और सबकी शादी की उम्र भी हो गई थी। रमोला को अब उनकी शादी की चिंता सताने लगी थी। फिर एक रोज उनका खानदानी पंडित अर्चना नाम की लड़की का रिश्ता उसके सबसे बड़े बेटे अशोक के लिए लाता है। रमोला बिना ज़्यादा देर किए उन दोनों की शादी करवा देती है और फिर बड़ी धूमधाम से उसका स्वागत करते हुए बोलती है, आओ मेरी बहू, सबसे बड़ी बहू, तुम्हारे ससुराल में तुम्हारा स्वागत है। भगवान करे तुम्हारे शुभ कदम मेरे घर पर पड़ते ही मेरे बाकी चारों लड़कों की शादी भी जल्द से जल्द हो जाए। अगले दिन सुबह रमोला अपनी बहू के कमरे में जाती है और उसे एक साड़ी देते हुए कहती है, ये ले बहू, आज तेरी मुँह दिखाई है ना तो ये साड़ी तू अपनी मुँह दिखाई पर पहन ले। सासू माँ, अगर आपको बुरा न लगे तो क्या मैं अपनी माँ की दी हुई साड़ी पहन लूँ? हम्म पहले मुझे दिखा कि वो साड़ी कैसी है। अगर हल्की हुई तो मैं पहनने नहीं दूँगी हाँ पहले ही कह देती हूँ। अर्चना अलमारी से वो बनारसी साड़ी लाकर अपनी सास को दिखाती है, जिसे देख रमोला की आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। अरे वाह बहू, ये तो बहुत ही सुंदर साड़ी है, वैसे कितने की ली तूने? माँ जी, मेरी मम्मी ने ये साड़ी पूरे चालीस हज़ार की ली है, एकदम प्योर बनारसी सिल्क की साड़ी है। माँ ने बोला था कि अपनी मुँह दिखाई पर इसे ही पहनियो। अच्छा अच्छा ठीक है, इसे ही पहन ले। चल, अब तू तैयार होकर नीचे आ जा, मोहल्ले की औरतें आती ही होंगी। कुछ देर बाद अर्चना तैयार होकर नीचे आती है। उसकी साड़ी देख सभी औरतें हैरान रह जाती हैं। तभी उसमें से ममता नाम की एक औरत कहती है, वाह रमोला बहन, तुमने बहू को मुँह दिखाई पर बहुत ही महँगी साड़ी गिफ्ट की है। हाँ हमें नहीं पता था कि आपका दिल इतना बड़ा है। आंटी जी वो <laughs> हाँ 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 ये साड़ी मैंने ही बहू को दी है। वो क्या है ना, घर की पहली बहू है तो महँगी साड़ी देना तो बनता है। रमोला सबके सामने झूठ बोल देती है, साथ ही अर्चना को भी चुप रहने को बोलती है। बेचारी बहू चुपचाप अपनी माँ की दी हुई साड़ी का सारा क्रेडिट अपनी सास को दे देती है। साड़ी के साथ साथ सभी अर्चना की खूबसूरती की भी खूब तारीफ़ करती हैं। ऐसे ही कुछ दिन भी बीत जाते हैं और फिर दूसरे बेटे की भी शादी हो जाती है। फिर रमोला अपनी बंटी जी, अरे बहू तू चुप कर, तुझे कुछ नहीं पता। ममता, मैंने अपनी पाँचों बहुओं के लिए एक जैसी ही साड़ी ली है। एक साड़ी चालीस हज़ार रुपए की है। वो क्या है ना, मैं नहीं चाहती कि मेरी पाँचों बहुओं को ये लगे कि उनके साथ भेदभाव हुआ है। अरे ये सासू माँ झूठ क्यों बोल रही हैं? उन्होंने तो कहा था कि ये खानदानी साड़ी है। इसी दुविधा में कीर्ति मुँह दिखाई के बाद अपनी जेठानी के कमरे में जाती है और उससे इस बारे में पूछती है तो अर्चना उसे सारी बात बताती है। दीदी, ये तो गलत बात है, सासू माँ और कितना झूठ बोलेंगी, वो भी आपकी माँ की दी हुई साड़ी को लेकर। चलिए हम अभी सासू माँ से इस बारे में बात करते हैं। नहीं कीर्ति, हमें अपनी ससुराल को और अपनी सास का मान रखना ही होगा, यही हम बहुओं का फ़र्ज़ है। ऐसे ही कुछ महीने बाद रमोला की बाकी तीनों लड़कों के लिए तीन सगी बहनों का रिश्ता आता है, जिसके लिए रमोला मना कर ही रही थी कि तभी उसका छोटा बेटा धवल उसे रोक लेता है।
लेकिन माँ, वो तीनों लड़कियाँ हम तीनों भाइयों को पसंद हैं। फिर आप मना क्यों कर रही हो?
क्योंकि सासू माँ के पास तीन बनारसी साड़ियाँ नहीं है ना, इसलिए। कीर्ति चुप। फिर अपने बच्चों की मर्ज़ी के आगे रमोला को झुकना पड़ता है और वो अपने तीनों बेटों की शादी तीन बहनों, कुसुम, सीमा और पूजा से कर देती है।
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव।
रमोला अपनी तीनों बहुओं का गृह प्रवेश करती है, तभी उसकी पड़ोसन ममता उसे कहती है, अरे वाह रमोला, अब तो तेरी तीन बहुएँ एक साथ आई हैं। मैं तो बेसब्री से इनकी मुँह दिखाई का इंतज़ार कर रही हूँ कि ये तीनों एक साथ बनारसी साड़ी में कैसी लगती हैं। माँ जी, आंटी किस साड़ी की बात कर रही हैं? मैं बताती हूँ मेरी देवरानियों, सासू माँ ने अपनी पाँचों बहुओं के लिए चालीस हज़ार वाली महँगी बनारसी साड़ी खरीद रखी है। कल तुम सब पहनोगी अपनी अपनी बनारसी साड़ियाँ। अरे मैं तो कहती हूँ कल पाँचों बहुओं को एक साथ बनारसी साड़ी पहनाकर मुँह दिखाई करवा दे। जब पाँचों एक साथ आएँगी तो कितनी अच्छी लगेंगी। वाह आंटी, कितना अच्छा आइडिया है। कीर्ति, तुम सब कुछ जानते हुए भी ऐसा क्यों बोल रही हो? क्योंकि एक ना एक दिन तो झूठ का अंत होना ही है ना दीदी। ये ममता तो मुझे कहीं के नहीं छोड़ेगी। वैसे गलती भी सारी मेरी ही है। अपनी बहू की साड़ी को मैंने अपनी दी हुई साड़ी बताया तो भुगतना तो था ही। अगले दिन सभी बहुएँ अपनी सास से साड़ी मिलने का वेट कर रही थी। तभी रमोला उनके पास आती है और कहती है, अर्चना बहू मुझे माफ़ कर दे। मुझे अपना एक झूठ छुपाने के लिए न जाने कितने झूठ बोलने पड़े। मुझसे गलती हुई जो मैंने तुम्हारी माँ की दी हुई साड़ी को अपनी दी हुई साड़ी कहा। लेकिन सच कहूँ तो मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं तुम पाँचों को नई साड़ी दिलवा पाऊँ, वो भी इतनी महँगी। ऐसी नौबत नहीं आएगी माँ जी। वो कैसे? क्योंकि कुसुम दीदी ने कल ही हमें सब सच बता दिया था और हमारे पतियों ने हमें बिल्कुल अर्चना दीदी जैसी साड़ी हिलाकर दे दी थी। हाँ माँ जी, इसीलिए अब आपको किसी के सामने शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। हाँ और अब आपकी पाँचों बहुएँ एक साथ बनारसी साड़ी में अपनी मुँह दिखाई करेंगी। अपनी बहुओं की समझदारी देख रमोला बहुत खुश होती है और अपनी गलती को समझते हुए फिर कभी झूठ न बोलने की कसम खाती है। फिर कुछ ही देर में वो पाँचों बहुएँ एक जैसी बनारसी साड़ी पहनकर सबके सामने आती है, जिससे रमोला की इज़्ज़त पर कोई दाग नहीं लगता और फिर पाँचों बहुओं की मुँह दिखाई खुशी खुशी हो जाती है।